परिचय उद्देश इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे जडों का महत्व समझाना जाइलम की भूमिका का महत्व समझाना प्रकाश संसलेशन को परिभाशित करना फ्लोएम यानि पोशवाह की भूमिका को परिभाशित करना वाशपोत सर्जन को परिभाशत करना जणे विभा अपने बगीचे से कुछ खरपतवार साफ करना चाहती है उसने उन्हें निकालने की कोशिश की लेकिन असफल रही उसने देखा कि वो धर्ती से द्रटा से जुड़े हुए है उसने अपने माली से मदद के लिए कहा उसने थोड़ा प्रयास करके उन्हें निकाल दिया उसने खरपतवार की जड़ों के निचले सिरों की तरफ लगे रेशों की तरफ इशारा किया जिन्होंने मृदा को जकड रखा था इन रेशों को मूल या जड कहते हैं सभी पौधों में मूल होते हैं मूल पौधे के शरीर के दूसरे भागों को जल और पोशक पदार्थ प्रदान करने में महतुपूर्ण भूमिका निभाते हैं मूलों में रोम होते हैं मूल, बृदा से जल और पोशक पदार्थ इन ही रोमों की सहायता से अवशोशित करती हैं। किसी मूल में जितने अधिक मूल रोम होंगे, वह उतना ही अधिक अवशोशन करेगा। पादप वाहिकाएं जायलम नली नुमा वाहिकाओं का एक जाल पादप के पूरे शरीर में फैला होता है। वाहिकाओं के इस तंत्र को जायलम कहते हैं। ये वाहिकाओं विशेश कोशिकाओं से बने होते हैं। ये एक चैनल की तरह कारे करते हैं जो मूलों को तने और शाखाओं के मध्यम से पत्यों से जाइलम वाहिकाओं के माध्यम से जल और मृदा से अवशोशित घुले हुए पोशक पदार्थों को पादब के पूरे शरीर में ले जाता है। फ्लोयम रिया सुबह का अलपाहार बहुत जल्दी में खा रही है। उसकी माँ उसे सलाह देती है कि वह भोजन को अच्छी तरह चबा कर खाए जिससे पोशक तत्व शरीर द्वारा अवशोशित हो जाएं। एक उतक होता है। परिवहन में पत्तियों द्वारा प्रकाश संचलेशन के दौरान तयार की गई शावरा पादब के अन्य भागों तक पहुचाई जाती है। क्योंकि यह शावरारा का परिवहन करता है, इसलिए फ्लोयम में एक चिप-चिपा द्रव होता है। इस पदार्थ को सैप कहते हैं, इसमें घुली हुई शावरारा होती है। प्रकाश संसलेशन जैसे मनुष्यों को जीवित रहने के लिए भोजन की जरूरत होती है, उसी तरह पादपों को भी जीवित रहने के लिए भोजन की जरूरत होती है। प्रकाश संसलेशन वह प्रक्रम है जिससे पादप अपने भोजन का निर्मान करते हैं। प्रकाश संसलेशन शब्द दो शब्दों प्रकाश यानि सूर्य का प्रकाश और संसलेशन यानि तयार करना से बना है। अधह प्रकाश संसलेशन का अर्थ हुआ, प्रकाश की सहायता से तैयार करना। इस प्रक्रम में पौधों की पत्तियां सूर्य के प्रकाश का प्रयोग कार्बन डायोकसाइड और जल से भोजन संसलेशित करने के लिए करती है। प्रकाश संसलेशन से शाल करा और ओक्सीजन प्राप्त होती है। सारांज आईए हमने जू कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं। प्रकाश संसलेशन वह प्रक्रम है जिसके माध्यम से पौधे अपना भोजन बनाते हैं। पौधों की पत्तिया सूर्य के प्रकाश का प्रयोग कार्बन डायोकसाइड और जल से भोजन संसलेशित करने के लिए करती हैं। प्रकाश संसलेशन से शावर करा और ऑक्सीजन प्राप्त होती है। फ्लोएम प्रकाश संसलेशन द्वारा तैयार शावर करा को पौधे के सभी भागों तक ले जाता है। फ्लोईम एक चिपचिपा द्रव होता है जिसे सैप कहते हैं और इसमें घुली हुई शावर करा होती है। वाशपोत सर्जन वह प्रक्रम है जिसमें जल पौधों की पत्तियों और तनों से वाशपी कृत होकर वायू मंडल में चला जाता है।